Hello good morning friends this is Saroj Kaushal I welcome you all on this channel तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। मैं भी अच्छी हूँ ऋषभ। हूँ मैं अच्छी? हाँ मैं अच्छी हूँ। ऋषभ ने तंग करके रखा है। पता नहीं क्यों मतलब पूरा दिन ऋषभ डांट खाता है। तो चलिए फिर आज का टॉपिक है जो मैंने लिया है पढ़ाने के लिए, वो है ओवरव्यू ऑफ़ हिमाचल। तो हिमाचल का जो ओवरव्यू है वही मैं थोड़ा सा डिस्कस करूँगी। You can say revision है ये। तो चलिए फिर देखते हैं वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले है हिमाचल को क्या कहा जाता है, किन किन नामों से हिमाचल को बुलाया जाता है। Himachali literally means abode of God कहा जाता है, land of snowy mountains, the fruit bowl of India, the apple state of India, इतने सारे नाम से हम हिमाचल को बुला सकते हैं, ठीक है। और हिमाचल लाई करता है कहाँ? In the western Himalaya between the thirty degree twenty two to thirty three degree twelve, twenty two to thirty three degree twelve north latitude, north latitude. और लॉन्गिट्यूड की बात करें तो वो होता है 75 degree 47 to 79.04 east longitude. ये है इसका लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, ठीक है। अब हम बाउंड्रीज की बात करते हैं। जो हिमाचल है वो नॉर्थ में बाउंड्री बनाता है किसके साथ? J and K, Jammu and Kashmir के साथ नॉर्थ में बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है। और साउथ ईस्ट की, अगर नॉर्थ का अपोजिट, मैंने थोड़ा इसको याद करने के उससे लिखा है कि किस तरह से आप इसको याद, नॉर्थ का अपोजिट साउथ डायरेक्शन, तो नॉर्थ में J and K, south east, south के साथ ईस्ट भी है, साउथ ईस्ट में अगर टर्न हो जाते हैं तो उत्तराखंड, साउथ ईस्ट में उत्तराखंड, ठीक है। और साउथ वेस्ट की अगर हम बात करें तो साउथ वेस्ट में क्या होगा? हरियाणा, ठीक है। नॉर्थ में जे एंड के है, साउथ ईस्ट में उत्तराखंड, साउथ वेस्ट में आपका हरियाणा। तो ये देखिए, अगर ये आपका जे एंड के है तो इसका अपोजिट क्या हुआ? साउथ। ये नॉर्थ है, ये साउथ है। साउथ ईस्ट की अगर मैं बात करूं तो ये उत्तराखंड है, साउथ वेस्ट में अगर मैं कहूं तो ये हरियाणा है, ठीक है। उसके बाद आता है वेस्ट। वेस्ट में कौन है? पंजाब। वेस्ट में Punjab, P U N G A B, पता नहीं क्या लिख दिया मैंने। और ईस्ट में कौन हुआ? ईस्ट में तिब्बत, ईस्ट में तिब्बत, ठीक है। तो ये देखिए कौन कौन सी बाउंड्रीज पे भी क्वेश्चन आता है, कौन कौन सी बाउंड्री शेयर करता है। तो नॉर्थ में J and K, south east Uttarakhand, south west Haryana, west में पंजाब और ईस्ट में तिब्बत। तो ये हो गया। उसके बाद अगर पॉपुलेशन की बात करें तो जो हिमाचल की पॉपुलेशन है वो है अट्ठासठ लाख चौसठ हजार छह सौ दो। तो देखिए फोर फोर का गैप है, six eight six four sixty, ठीक है, टू सिक्सटी पोजीशन पे है ये इंडिया के, इंडिया का जो ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पे है हमारा HP. पॉपुलेशन वाइज इंडिया की ट्वेंटी फर्स्ट, जैसे ट्वेंटी नाइन स्टेट अब ट्वेंटी एट हो गई है, तो ट्वेंटी एट स्टेट में से ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पे इसको कहा गया है कि 2011 के सेंसेक्स के, सॉरी जनगणना के अकॉर्डिंग कि जो हमारा इंडिया है उसके 21वें स्थान पर हिमाचल अपनी जगह बना रहा है पॉपुलेशन वाइज, ठीक है। और पूरी भारत की पॉपुलेशन का 0.57% ये बनाता है, ठीक है। कितना बनाता है? 0.57% of total population of India और ट्वेंटी फर्स्ट पोजीशन पे ये है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें जियोग्राफिकल एरिया की, तो देखिए जियोग्राफिकल एरिया ऑफ Himachalpradesh, तो जियोग्राफिकल एरिया की बात करें तो जियोग्राफिकल एरिया कितना है? पचपन हजार छह सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, 55,673 स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। और पूरी इंडिया का जो क्षेत्रफल, जो जियोग्राफिकल एरिया है उसका 1.7% ये बनाता है। हमारा हिमाचल कितना कंट्रीब्यूट करता है total geographical area of India में? 1.7%। और Himachal is eighteenth state of India according to geographical area के हिसाब से एटीन्थ स्टेट ऑफ इंडिया है, ठीक है। ये हो गया पॉपुलेशन हो गया, जियोग्राफिकल एरिया हो गया। अब from south to north HP can be divided into three zones. जो हमारा हिमाचल है वो साउथ से नॉर्थ में जो तीन जोन्स में डिवाइडेड है। सबसे पहले आती है आपकी lower, low, the lower hills, जिसको बोल सकते हैं द लोअर हिल्स और आउटर जोन, आउटर जोन, ठीक है। सेकंड आपकी आती है द लेसर और इनर या फिर मिडल और middle Himalaya, middle Himalayan zone, ठीक है। और थर्ड जो आती है वो है the greater, the greater Himalayas और अल्पाइन जोन। अल्पाइन, अल्पाइन शब्द देखिए पहाड़ों की तरफ ज्यादा अल्पाइन वो ट्री से रिलेट करते हैं, जो निडल टाइप स्ट्रक्चर्स के प्लांट्स होते हैं जिनके मतलब लीव्स निडल लाइक होते हैं, अल्पाइन जोन, ठीक है। The great, सबसे पहले द लोअर हिल्स और आउटर जोन, बाहरी जोन है जो बीच वाली, मिडल और इनर जोन। तो लोअर हिल्स जो हैं, देखिए दो तीन नाम से किसी भी नाम से क्वेश्चन आ सकता है। आउटर हिल्स किसको बोलते हैं, लोअर, और इसमें जनरली क्वेश्चन कहाँ से आता है कि शिवालिक हिल्स, लोअर हिल्स में शिवालिक हिल्स भी कहते हैं इसको, शिवालिक हिल्स। पेन को क्या हो गया अब, ऋषभ पेन देखना कोई और। लोअर हिल्स को शिवालिक हिल्स, इसी नाम से क्वेश्चन आता है, शिवालिक हिल्स कहाँ है, ठीक है, शिवालिक हिल्स। और ये कितने, जो लोअर हिल है ये कहाँ, कितने मीटर से कितने फ्रॉम सी लेवल इसको नापा जाता है, तो तीन, साढ़े तीन सौ metre, three fifty metres to fifteen hundred metres. और फीट में अगर कहूं तो four thousand nine hundred twenty feet ये है, ठीक है। और ट्रेसेस ऑफ शिवा कहाँ मिलते हैं, लोअर हिल्स में मिलते हैं, ट्रेसेस ऑफ शिवा, ठीक है। और पहले टाइम में एक क्वेश्चन आता है, शिवालिक हिल्स को पुराने टाइम में क्या कहा जाता था, मेनांक, मेणांक पर्वत, M A I N A के पर्वत, P A R V A T, Mainak पर्वत कहा जाता था, ठीक है। और ये कौन सी कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स को इंक्लूड करता है, अगर मैं डिस्ट्रिक्ट्स की बात करूं किनको इंक्लूड करता है, बिलासपुर हो गया आपका, हमीरपुर हो गया, कांगड़ा हो गया, Una and lower part of, lower part of Mandi, Solan and Sirmaur, Solan and Sirmaur. ये हो गया आपका लोअर हिल्स के। मेन मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही आते हैं। मैंने भी मतलब हिमाचल टेट में भी एक बार क्वेश्चन आया कि शिवालिक हिल्स को और किस नाम से
मैनाक पर्वत, मैनाक पर्वत के नाम से जाना जाता है।
सॉरी ये मैंने गलत लिख दिया, ये ये मेनांक पर्वत होता है, Mainak, M A I N A K, Mainak पर्वत, ठीक है, इसके नाम से जाना जाता है। ट्रेसेस ऑफ शिवा यहाँ मिलते हैं, ठीक है। और जो जो डिस्ट्रिक्ट्स है वो मैंने आपको बता दी। उसके बाद है द लेसर और inner, the lesser number two, the lesser और इनर हिमालय, जिसको मिडल जोन भी कहते हैं, ठीक है। ये आपका 1500 मीटर से 4500 मीटर, 1000। अब डिस्ट्रिक्ट्स की बात करें, upper part of Sirmaur, upper part of Sirmaur, मंडी सॉरी मंडी, कांगड़ा और चंबा एंड शिमला हिल्स। ठीक है, और इसके अंदर दो माउंटेन रेंज, क्वेश्चन इसके अंदर से कहाँ से आता है, लेसर हिमालय की और इनर और मिड हिमालय में से क्वेश्चन कहाँ से बनता है? दो माउंटेन रेंज है इसके, टू माउंटेन रेंज इसके अंदर आती हैं। रेंजेस कौन कौन सी आती है? माउंटेन रेंज की अगर मैं बात करूं कौन कौन सी आती है? धौलाधार, धौलाधार माउंटेन रेंज जो कितनी है? पैंतालीस सौ मीटर। और दूसरी आती है पीर पंजाल, पीर पंजाल मिडल में आ रही है ये, ठीक है। पीर पंजाल माउंटेन रेंज जो आती है four thousand metre to five thousand metre, ठीक है। और फीट में कहूँ तो
तेरह हज़ार एक सौ तेईस फीट से सोलह हज़ार चार सौ चार फीट तक।
तक, ठीक है। तो देखिए यहाँ से दो रेंजेस के नाम पूछ लिए जाते हैं कि धौलाधार रेंज और पीर पंजाल रेंज जो कौन सी हिमालय मतलब हिमाचल की जो थ्री रेंजेस है उनकी कौन सी रेंज के अंदर ही आते हैं। तो ये आती हैं मिडल और लेसर जोन के अंदर, ठीक है। अभी देखिए जो धौलाधार है, धौलाधार है माउंटेन रेंज, जो धौलाधार माउंटेन रेंज है ये outer most, outer most range of lesser Himalaya, outer most है लेसर हिमालय की, ठीक है। और धौलाधार का मतलब क्या हुआ? व्हाइट माउंटेन्स, व्हाइट माउंटेन्स। और इसको मोलाक पर्वत, मोलाक, मोलाक याद रखना कि धौलाधार, धौलाधार के अंदर आती है मोलाक और मीणाक आती है वो उसके अंदर, ठीक है, शिवालिक हिल्स के अंदर, ठीक है। तो ये जो मोलाक पर्वत है ये कहाँ करता है? Lies in Kangra, lies in और मीणाक आती है वो उसके अंदर, ठीक है, शिवालिक हिल्स के अंदर, ठीक है। तो ये जो मोलाक पर्वत है ये कहाँ करता है? Lies in Kangra, lies in Kangra. उसके बाद आता है पीर पंजाल। पीर पंजाल बहुत बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं इन रेंजेस से। पीर पंजाल की अगर मैं बात करूं, largest range, largest range of inner Himalaya, ठीक है, लार्जेस्ट रेंज है जो पीर पंजाल लार्जेस्ट रेंज है इनर हिमालय की। और कहाँ है ये? Chamba district, Chamba C H M B A, Chamba district में, ठीक है। और धौलाधार जो है वो आउटर रेंज है इनर हिमालय की, और पीर पंजाल लार्जेस्ट। लास्ट हमारा है the greater, the greater Himalaya, और जिसको अल्पाइन जोन भी बोलते हैं, ग्रेटर हिमालय और अल्पाइन जोन। इसकी अगर बात करें तो ये 4500 मीटर से लेकर 7000 मीटर इतनी इसकी समुद्र तल से जो ऊंचाई है, ठीक है। और इसमें झांसकर रेंज, झांसकर रेंज, ठीक है। जो शिला है highest mountain peak, highest mountain peak वो इसी जोन में आती है, ठीक है। Shila highest mountain peak, Zanskar range. और इसमें जो डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं वो है किन्नौर, चंबा एंड लाहौल स्पीति। तो यहां से जो क्वेश्चन आता है शिला के लिए पूछ लिया जाता है, माउंटेन मतलब हाईएस्ट माउंटेन रेंज और झांसकर रेंज कौन सी उसमें है, तो या अल्पाइन जोन किसको बोलते हैं, तो ग्रेटर हिमालय को ही अल्पाइन जोन बोलते हैं। तो और, और थोड़ा सा है और कुछ बताने के लिए, वीडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी, हिमाचल का तो अभी बहुत कुछ बाकी है, चलिए थोड़ा सा और देख लेते हैं। Himachalpradesh फॉर्म्ड ऑन 15 अप्रैल 1948, 15 अप्रैल 1948 को जो हमारा हिमाचल बना था। ये हिमाचल एक स्टेट नहीं बना था, सिर्फ हिमाचल का गठन हुआ था 15 अप्रैल 1948 को, ठीक है। तो जब ये बना था, और HP अगर स्टेट की बात करें तो 25 जनवरी 1971, 1971 को एक स्टेट बना हमारा हिमाचल, ठीक है। Four district when HP formed, जब हिमाचल 1971, 1971 को एक स्टेट बना हमारा हिमाचल, ठीक है। Four district when HP formed, जब हिमाचल बना 15 अप्रैल उन्नीस सौ जो अड़तालीस है आपका, हिमाचल का गठन हुआ, उस टाइम चार डिस्ट्रिक्ट थी। कौन कौन सी थी? चंबा, महासू, मंडी एंड सिरमौर।
ठीक है, और ये चार डिस्ट्रिक्ट थी जब हिमाचल बना, ठीक है। और उसकी उस टाइम पॉपुलेशन कितनी थी? सत्ताईस हजार अठारह थी जो, सॉरी ये ये तो एरिया था स्क्वायर स्क्वायर मीटर में ना, स्क्वायर किलोमीटर में ये एरिया था उस टाइम का, ठीक है। और पॉपुलेशन थी वो थी population nine thousand sorry nine lakh thirty five thousand, नौ लाख पैंतीस हजार पॉपुलेशन थी। तो अभी जो पॉपुलेशन है वो अठासठ लाख चौसठ हजार छह सौ दो है। और उस टाइम जब चार डिस्ट्रिक्ट थी पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को नौ लाख पैंतीस हजार पॉपुलेशन थी और सत्ताईस हजार अठारह स्क्वायर किलोमीटर एरिया था, जो आज है पचपन हजार छह सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है। तो और पार्ट सी स्टेट हिमाचल कब बना, ये भी आ जाता क्वेश्चन। तो पार्ट सी स्टेट हिमाचल जो हमारा बना वो बना था उन्नीस सौ इक्यावन में, 1951 में पार्ट सी स्टेट बना हिमाचल। एनसी मेहता, एनसी मेहता। और जो first vice vice chief commissioner बने, कमिश्नर बने वो थे E P Moon, E P Moon, ठीक है, वो बने फर्स्ट वाइस चीफ कमिश्नर, ठीक है। लेकिन जब हिमाचल जैसे पार्ट सी स्टेट बना 1951 में, तो उसमें क्या हुआ, chief commissioner was replaced by lieutenant governor. जो चीफ कमिश्नर का पद था वो लेफ्टिनेंट गवर्नर से रिप्लेस किया गया, ठीक है। और जो फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर जो अपॉइंट हुए थे फर्स्ट मार्च 1952 को, वो थे मेजर जनरल जनरल हिम्मत सिंह, हिम्मत सिंह, ठीक है। तो ये था फर्स्ट जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे आपके, ठीक है। इलेक्शन जो हुआ, सबसे पहले जो इलेक्शन फर्स्ट जनरल इलेक्शन जो हुआ, जनरल इलेक्शन जो हुआ, स्पेलिंग्स मिस्टेक आज बहुत हो रही है, जनरल इलेक्शन 36 मेंबर, 36 मेंबर्स के साथ लेजिस्लेटिव, लेजिस्लेटिव असेंबली के 36, अभी 68 होते हैं ना विधानसभा के सदस्य, उस टाइम 36। और कब हुआ? नवंबर 1951। और मेजोरिटी में उस टाइम कौन सी गवर्नमेंट आई थी? कांग्रेस। पहली बार इलेक्शन हुआ तो Congress won with the 24 seats. तो कांग्रेस थी आपकी 20, कांग्रेस जीती थी इसमें इलेक्शन, और कितनी सीट्स के साथ?
ट्वेंटी फोर शीट्स के साथ बहुमत मिला।
ट्वेंटी वन नहीं थी, ट्वेंटी फोर शीट्स थी, ठीक है। तो थर्टी सिक्स टोटल शीट्स थी, उसमें से ट्वेंटी फोर गवर्नमेंट जो कांग्रेस को मिली थी ये शीट, और वो इसके, इसमें इलेक्शन में जीती थी, ठीक है। तो HP become union territory. अब HP यूनियन टेरिटरी बना कब? HP became union territory UT, you इसको बोलते हैं यूनियन टेरिटरी, फर्स्ट नवंबर 1956 को बना। और मिस्टर बजरंग, बजरंग बहादुर सिंह, बजरंग बहादुर सिंह जो थे वो क्या बने? Lieutenant governor of HP, lieutenant governor of HP, ठीक है, बजरंग बहादुर सिंह। ये चार डिस्ट्रिक्ट्स के साथ अभी तक इतना हुआ। फिर नाइनटीन, फर्स्ट जुलाई 1954 को बिलासपुर हिमाचल का पांचवा जिला बना, fifth district of Himachalpradesh, ठीक है, फर्स्ट जुलाई 1954। चलो थोड़ा सा इसी यही चीजें बता देती हूँ, बाकी तो और बहुत डिवीजन एंड ऑल बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, नेक्स्ट में बताती हूँ। तो बिलासपुर के बाद फर्स्ट मई 1960 किन्नौर बना छठा जिला, किन्नौर सिक्स्थ, ये फिफ्थ था, ठीक है। और उसके बाद फर्स्ट जुलाई 1966 में कांगड़ा, कुल्लू, शिमला और लाहौल स्पीति, ये चार जिले बने 66 में, ठीक है। उसके बाद
फर्स्ट सितंबर 1972 को हमीरपुर और ऊना डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से मतलब कार्व्ड आउट हुए, और जबकि शिमला और Mahasu reorganised to Shimla and Solan district, मतलब महासू सोलन का नाम दिया गया महासू को और शिमला को रीऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। तो इस तरह बारह ज़िले पूरे हो गए और आज का वीडियो यहीं मैं एंड कर रही हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पार्ट टू के साथ। Thank you so much for watching.